बहुत ज़्यादा important टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है banking concept of education. बहुत ही ईजी है। देखिए, आप लोगों को इस लेक्चर के पहले बता देती हूँ कि आप लोग समझने पर फोकस कीजिए प्लीज़, लिखने और रटने पर फोकस अभी मत कीजिए। एक बार आप लोग कंसेप्ट समझ जाओगे ना तो एग्ज़ाम में खुद से भी लिख सकते हो। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो सबसे पहले आता है कि banking concept of education दिया किसने है, तो एक ब्राज़ीलियन एडुकेटर थे पाउल फ्राई, उन्होंने दिया है यहाँ पे। और इसमें इन्होंने क्या किया है कि जो banking ट्रांजैक्शन है ना, उससे एजुकेशंस को यहाँ पे कंपेयर किया है, ट्रेडिशनल एजुकेशन को इन्होंने कंपेयर किया है। ठीक, हम लोग देखते हैं यहाँ पे पॉइंट वाइज क्या है। तो इन्होंने क्या किया है कि टीचर को बोला है कि टीचर एक बैंकर की तरह होता है। जैसे क्या होता है कि जो बैंकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो, वो मनी को क्या करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, ठीक है, अकाउंट्स में। उसी तरह क्या होता है कि जो टीचर्स होते हैं ना, वो नॉलेज को डिपॉजिट करते हैं स्टूडेंट के माइंड में, और लेक्चर के थ्रू, मेमोराइजिंग एक्सरसाइज के थ्रू, टेस्ट के थ्रू, ठीक। और स्टूडेंट क्या करता है यहाँ पे, उसको एक्सेप्ट करता है, यहाँ पे वो सारे इन्फॉर्मेशन को गेन करता है बिना कोई भी तरह का क्रिटिकल एनालाइज किए हुए। तो ये हो गया यहाँ पे पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है यहाँ पे कि स्टूडेंट एज एन अकाउंट, कि स्टूडेंट को इन्होंने बताया है कि स्टूडेंट एक अकाउंट की तरह होता है यहाँ पे, मतलब एक एम्प्टी वेजल होता है, खाली वेजल होता है यहाँ पे, जहाँ पे क्या होता है ना कि जब टीचर नॉलेज को डिपॉजिट करते हैं तो वो एब्जॉर्ब कर लेता है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद जो एब्जॉर्ब नॉलेज है इसको फिर ये रिप्रोड्यूस करता है टेस्ट में, असाइनमेंट्स में। तो यहाँ पे इन्होंने इस तरह से स्टूडेंट को क्या किया है यहाँ पे अकाउंट की तरह कंपेयर किया है। ओवरऑल क्या यहाँ बताना चाह रहे हैं कि जो banking concept है वो ब्राज़ीलियन एडुकेटर दिया है, पाउल फेरान ने दिया है। टीचर को बैंकर बताया है, क्यों? क्योंकि ये नॉलेज को क्या करता है, डिपॉजिट करता है यहाँ पे स्टूडेंट के माइंड्स में। और दूसरा स्टूडेंट को अकाउंट्स बताया है, क्यों? क्योंकि स्टूडेंट जो है एक एम्प्टी वेजल की तरह होता है, यहाँ पे सारे नॉलेज को ये एब्जॉर्ब करता है यहाँ पे, उसके बाद इसको रिप्रोड्यूस करता है टेस्ट और असाइनमेंट्स में। हम लोग आगे इसको समझते हैं और भी ईजी और एग्जाम्पल्स के थ्रू। देखिए एग्जाम्पल्स के थ्रू कि जैसे कि कोई भी टीचर आपको लेक्चर ले रहा है, वर्ल्ड वॉर टू पे लेक्चर ले रहा है, तो जब भी वो लेक्चर लेगा ना तो यहाँ पे क्या होगा ना, वो फोकस करेगा कि कब हुआ था वर्ल्ड वॉर टू, ठीक है, उसमें कौन कौन important लीडर्स थे, कौन कौन से कंट्री ने पार्टिसिपेट किया था। तो ये सब चीज़ important पे फोकस करेगा। स्टूडेंट भी क्या करेगा, इस इसको रटने का कोशिश करेगा, मेमोराइज़ करने का कोशिश करेगा, बिना कुछ क्रिटिकल थिंकिंग सोचे हुए, कुछ क्रिएटिविटी डेवलप किए हुए, बिना कुछ डिस्कस किए हुए। तो जब ये कंसेप्ट यूज़ होगा ना तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, banking systems यूज़ हो रहा है एजुकेशन में। उसके बाद आता है यहाँ पे कि प्रॉब्लम क्या है banking concept में। तो पहला यहाँ पे है कि लैक ऑफ इंगेजमेंट। स्टूडेंट यहाँ पे इंगेजमेंट नहीं होते हैं, मतलब क्या यहाँ पे वो टीचर जब पढ़ा रहा है ना तो उस पर कुछ क्वेश्चनिंग नहीं करते हैं यहाँ पे, ठीक है, उस पर इंगेज नहीं होते हैं यहाँ पे, ठीक है पढ़ा रहे हैं, हम अंडरलाइन कर रहे हैं, उसको रट लेंगे, that's it, बस। यहाँ पे क्या है कि क्रिटिकल थिंकिंग बहुत लिमिटेड है यहाँ पे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेमोराइजिंग पे ज़्यादा हम लोग ध्यान दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं यहाँ पे कंसेप्ट से। आप लोगों को ये पढ़ा रहे हैं और आप लोग बिना समझे हुए बस अंधाधुन उसको उतार रहे हो यहाँ पे, तो ये क्या हो गया यहाँ पे, बस मेमोराइज़ करोगे एग्जाम में जाकर, उसके मेमोर एग्जाम में दोगे। अगर एक भी वर्ड भूले तो पूरा क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख पाओगे। तो वही है यहाँ पर ट्रेडिशनल एजुकेशन सिस्टम, उसी को उन्होंने कंपेयर किया है किसे, banking से, banking system से। तो रिमेंबर दैट कि ये सारे इसके प्रॉब्लम्स है। अब बात आते हैं यहाँ पर, ठीक है प्रॉब्लम तो है, कुछ सॉल्यूशन है। हाँ सॉल्यूशन है कि स्टूडेंट को डायलॉग और डिस्कशंस में हम लोग को इंक्लूड करना पड़ेगा, इन्वॉल्व करना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग को प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग देना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है, कि प्रोजेक्ट के थ्रू डिबेट करवाना पड़ेगा। तो उससे क्या होगा कि स्टूडेंट उसमें इंगेज होंगे, स्टूडेंट का इंगेजमेंट बढ़ेगा यहाँ पे। तो इससे क्या होगा यहाँ पे एक लर्निंग जो है वो बेस्ट लर्निंग होगा यहाँ पे। यहाँ पे रट्टू वाला लर्निंग नहीं होगा, मेमोराइजिंग वाला लर्निंग नहीं होगा यहाँ पे। जो मेमोराइजिंग वाला लर्निंग है वो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ड्राइव्ड आउट हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग वाले लर्निंग से। तो ये हो गया यहाँ पे ओवरऑल इसका आंसर। आई होप आप लोगों को ये चीज़ समझ में आया हो। That's it, thank you.